मेरा नाम है Nitin, welcome to my channel English Hinglish 24/7 by Nitz. दोस्तों अगर आप अपनी इंग्लिश को परफेक्ट करना चाहते हैं तो ज़रूरत है अपनी हैबिट्स, अपनी डेली रूटीन और अपने हर एक छोटे से बड़े एक्सप्रेशन को इंग्लिश में एक्सप्रेस करना शुरू करने की। अगर स्टेप बाय स्टेप ऐसा करते हैं तो आपकी इंग्लिश परफेक्ट होना शुरू हो जाएगी। दोस्तों ये कैसे पॉसिबल है, इसके लिए काफ़ी सारी वीडियोस मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उन वीडियोस को देखिए और उन tips को रियल लाइफ में फॉलो करना शुरू कीजिए। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के topic की। दोस्तों आज एक ऐसे इंपॉर्टेंट और एक ऐसे यूजफुल topic के बारे में आपको बताने वाला हूं जो सबके लिए काफ़ी स्पेशल है और जिसको हम इंग्लिश में एक्सप्रेस करना अगर शुरू करते हैं तो काफ़ी सारा कॉन्फिडेंस आपका बढ़ने वाला है। अगर दोस्तों आप भी जानना चाहते हैं कि वो topic कौन सा है तो इस video का अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं topic की। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा how to wish and reply on birthday. दोस्तों Birthday सुनते ही आप लोगों को काफ़ी एक्साइटमेंट आ गया होगा क्योंकि Birthday हर एक इंसान की लाइफ में काफ़ी स्पेशल होता है। दोस्तों इस स्पेशल डे के लिए हम काफ़ी वेट करते हैं क्योंकि हमें बहुत सारी wishes मिलती हैं फेस टू फेस मिलकर, फ़ोन पे, मैसेज के थ्रू, और जिन्हें पढ़कर हमें काफ़ी एक्साइटमेंट आती है। दोस्तों अगर आप गौर करें तो दो ही तरीके से हमें wishes मिलती हैं, या तो Happy Birthday, एक ये वर्ड आपने स्पेशली सुना होगा Happy Birthday, या फिर इंटरनेट से डाउनलोड करके हमें जो कोट्स हैं वो भेज दिए जाते हैं, या हम भी ऐसे ही करते हैं अगर हमें किसी को विश करना हो। और दोस्तों wishes की reply हम कैसे देते हैं, Thank You. यानी कि अगर कॉमनली हम देखें तो दो वर्ड्स हैं, Happy Birthday और उसका reply Thank You. दोस्तों इतना सारा एक्साइटमेंट, इतना सारा वेट और reply सिर्फ ये, I mean wish करने के लिए Happy Birthday और reply करने के लिए Thank You. दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कुछ नए एक्सप्रेशंस या कुछ नए तरीके जिनसे आप अपनी इंग्लिश को भी शो कर सकते हैं, प्लस एक्सप्रेशन के तरीकों को भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो स्टेप बाय स्टेप इन दोनों तरीकों को समझिए। दोस्तों पहला तरीका है how to wish. पहले दोस्तों हम ये समझते हैं कि विश कैसे करना चाहिए। Happy Birthday बोलना बहुत आसान है दोस्तों, पर उसी में अगर हम कुछ अपनी wishes को ऐड कर पाए, जैसा कि हम हिंदी में भी करते हैं, आप हजारों साल जियो, आपकी उम्र बड़ी लंबी हो। दोस्तों आपने गौर किया है हिंदी में ये wishes आपको मिलती हैं, पर इंग्लिश में हर एक इंसान सिर्फ Happy Birthday बोलना ही क्यों प्रेफर करता है, क्योंकि वो हमने अपने माइंड में स्टोर कर लिया। हमें लगता है कि wishes सिर्फ इतनी सी होती हैं। मेरा मानना यह है दोस्तों कि हमें नेचुरल तरीके से इंग्लिश को भी एक्सप्रेस करना चाहिए जैसे हम हिंदी को करते हैं। तो मैं कुछ एक्सप्रेशन आपके साथ शेयर करूंगा जो आप यूज कर सकते हैं। पहला है दोस्तों wishing you a glorious day, happy birthday. ठीक है दोस्तों, तो ये आप यूज कर सकते हैं। Wishing you a glorious birthday भी बोल सकते हैं या wishing you a glorious day भी बोल सकते हैं, और उसके पीछे आप Happy Birthday बोलिए। अब देखिए दोस्तों अगर इस एक्सप्रेशन को आप यूज करते हैं तो सोचिए आपका एक्सप्रेशन कितना अच्छा लगेगा, शानदार लगेगा, और जिसको आप विश कर रहे हैं वो भी काफी खुश होगा कि आप कुछ नए तरीके से उसको विश कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, Happy Birthday वर्ड का आप इस्तेमाल करिए, मैं मना नहीं कर रहा उसको यूज मत कीजिए, पर उसके आगे आप इन एक्सप्रेशन को शामिल कीजिए। तो wishing you a glorious birthday, happy birthday. Next expression दोस्तों कौन सा हो सकता है, wishing you many more candles to blow. Candles की दोस्तों अगर हम बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट रोल वो प्ले करती हैं। केक्स के ऊपर आपने अक्सर उन्हें लगा देखा होगा, ये विशों से रिलेटेड है कि मैं विश करता हूं आप बहुत सारी मोमबत्तियां आने वाले समय में भी बुझाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो wishing you many more candles to blow, happy birthday. दोस्तों अगर आप इसे टेक्स्ट के थ्रू भी किसी को सेंड कर रहे हैं या फोन पे बोल रहे हैं या मिलके बोल रहे हैं, तो सोचिए कितना नयापन उसके अंदर में आ जाएगा और आपके लिए स्पेशली कुछ नया देखने को मिलेगा जब आप उसको इंसान को इंग्लिश में विश करेंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट विश क्या हो सकती है, may all your wishes come true.
मैं आशा करता हूं कि आपकी सारी wishes पूरी हो जाएं। उसके पीछे आप Happy Birthday बोल दीजिए, तो may all your wishes come true, happy birthday. ठीक है दोस्तों, तो ये भी एक तरीका हो सकता है किसी को नए तरीके से Happy Birthday विश करने का। नेक्स्ट दोस्तों, be happy and smile always, happy birthday. ठीक है दोस्तों, तो यानी कि आप हमेशा खुश रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए और Happy Birthday. दोस्तों इससे बेनिफिट क्या होने वाला है कि आप धीरे धीरे अपनी इंग्लिश को एक्सप्लोर कर पाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा दोस्तों कि Happy Birthday मत बोलिए, बिल्कुल बोलिए, बट अगर आप सच में अपनी इंग्लिश को नेचुरल लेवल पे लाना चाहते हैं, जैसे कि आपकी हिंदी है, मैंने आपको ऑलरेडी एग्जांपल दिया, हिंदी में हम बिना डरे बिना रुके नए नए एक्सप्रेशंस को एक्सप्रेस करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसा हम इंग्लिश में ट्राई क्यों नहीं करते? इंग्लिश में हम सिर्फ कुछ एक्सप्रेशन को याद कर लेते हैं और उनको यूज करने की कोशिश करते हैं। मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप उनके अंदर भी कुछ नयापन लाएं ताकि आपको अपनी इंग्लिश में कुछ नया दिखे, कुछ फ्रेश दिखे। नेक्स्ट एक्सप्रेशन दोस्तों, wishing you a day filled with joy. मैं आशा करता हूं कि आपका दिन खुशियों से भरा हो, मस्ती से भरा हो, मजे से भरा हो, Happy Birthday. ठीक है दोस्तों, तो ये सारे wishes आप ऐड कीजिए, उसके पीछे Happy Birthday वर्ड का इस्तेमाल कीजिए, बिल्कुल। तो दोस्तों उससे कुछ नयापन भी आएगा और आपको भी मजा आएगा किसी को विश करने में। दोस्तों ये तो गई बात अगर आप किसी को Birthday विश करना चाहते हैं। अब मान लीजिए आपको wishes मिली, दोस्तों Birthday सबका आता है, मेरा भी आता है। अगर आपको wishes मिली, आपको किसी ने Happy Birthday बोला, तो आप reply में क्या कहेंगे? दोस्तों reply में आपको पता है, मैंने बताया कि Thank You एक कॉमन सा वर्ड है जो अक्सर हर एक इंसान इसको इस्तेमाल करता है। आज दोस्तों कुछ नए तरीके जानने की कोशिश करते हैं कि आप अपनी Happy Birthday wishes को कैसे नए तरीके से reply कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला तरीका हो सकता है Thank you for your beautiful wish, आपकी अच्छी विश के लिए Thank You. दोस्तों इससे कुछ नयापन आया, मैंने आपको बताया जब आप नए तरीके से कुछ बोलेंगे तभी तो आपको कॉन्फिडेंस जनरेट होगा। हम दोस्तों हमेशा सेम टू सेम इंग्लिश बोलते रहते हैं, इसलिए हमें इंग्लिश बोरिंग लगने लग जाती है, क्योंकि उसके अलावा हमारे पास नया कुछ है नहीं। जब हम उसमें कुछ नयापन लाएंगे तभी आपको धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो Thank you for your beautiful wish. Next तरीका दोस्तों क्या हो सकता है, I feel blessed, thank you, मुझे अच्छा लगा आपकी विश सुन के, Thank You. ठीक है दोस्तों, तो नए तरीके से आप इसका reply देना भी शुरू कीजिए। डेफिनेटली जब हम नए तरीके से विश करेंगे तो हमें नए तरीके पता भी होने चाहिए reply करने के। मान लीजिए दोस्तों किसी ने आपको Happy Birthday बोला और आपने इनमें से किसी एक्सप्रेशन का इस्तेमाल किया, तो सोचिए वो इंसान कितना ज्यादा इंप्रेस होगा आपकी इंग्लिश से कि हाँ ये इंसान की इंग्लिश चेंज हो रही है, इनका बोलने का तरीका चेंज हो रहा है। दोस्तों वही मैं चाहता हूँ। नेक्स्ट दोस्तों क्या हो सकता है, thanks for your warm wishes, आपके वार्म wishes के लिए Thank You. और दोस्तों अगर सिंपल तरीके से आप reply देना चाहते हैं तो आप बोल सकते हैं Thank you so much. ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ तरीके थे अगर आप नए तरीके से विश करना चाहते हैं तो, और अगर आप अपनी wishes को reply करना चाहते हैं तो किन किन तरीकों से आप reply कर सकते हैं। दोस्तों जरूर इन तरीकों को फॉलो कीजिएगा ताकि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो जनरेट हो और आपकी इंग्लिश में कुछ फ्रेशनेस आपको नजर आए। अगर दोस्तों आज की video आपको पसंद आई है, आपको लगा कि हाँ ये तरीका मेरे लिए यूजफुल होने वाला है और मैं इसको फॉलो जरूर करूंगा, तो दोस्तों मेरी video को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको शेयर करना भी मत भूलिएगा ताकि वो लोग भी आपके Birthday पे आपको नए तरीके से विश करना स्टार्ट कर सके और आपका जो डे है वो एक स्पेशल डे बन जाए।
अगर दोस्तों आपको मेरी video से कुछ भी बेनिफिट हो रहा है, आपको इंग्लिश में आपको इंप्रूवमेंट दिखाई दे रहा है, आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो रही है, तो मेरे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल पाए और कोई भी video आपसे मिस ना हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में एक नए तरीके के साथ में। आई होप सो इन wishes को आप जरूर इस्तेमाल करेंगे विश करने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।